Hello guys, welcome back to my YouTube channel APNI PHARMACY। आज हम जानने वाले हैं candid totol cream के बारे में, जो कि एक पॉपुलर क्रीम है जो आपके हर मेडिकल शॉप में मिल जाती है। आज हम जानने वाले हैं इसके यूजर्स क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या है, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंड बहुत सारे लोग इसको पिंपल्स में पिंपल्स के लिए इस्तेमाल करते हैं, आपके Fungal infection को दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्या ये आपकी Fungal infection की प्रॉब्लम को दूर करेगा, क्या ये आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम को दूर करेगा, इसके सही यूजर्स क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या है, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। चैनल पे नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें इस वीडियो को। Candid totol cream, Candid totol cream को ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। इसकी जो एमआरपी है नाइन्टी नाइन रुपीज़ की एमआरपी आती है। इसके अंदर जो कंटेंट है clobetasol आएगा, Miconazole आएगा एंड Neomycin आएगा।
Clobetasol जो है एक स्टेरॉइडल क्रीम है जो आपके प्रोस्टाग्लैंडिन के प्रोडक्शन को स्टॉप करके आपके इचिंग को, आपके रेडनेस को, आपकी स्वेलिंग को ख़त्म करने का काम करता है clobetasol. सेकेंड जो इंग्रेडिएंट है वो है Miconazole. Miconazole जो है एक एंटी फंगल है जो आपके Fungal infection को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल में ली जाती है। आपको किसी भी टाइप का Fungal infection हो रखा हो, आपको रिंग वार्म की प्रॉब्लम हो रही हो, फंगाई की वजह से किसी भी टाइप के Fungal infection हो रखा हो, उसको जो है ख़त्म करने का काम करता है Miconazole. थर्ड जो इंग्रेडिएंट है वो है Neomycin. Neomycin जो है एक एंटीबायोटिक है जो आपके आपके बैक्टीरिया को ख़त्म करके आपके बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने का काम करता है Neomycin. किन किन नामों से आपको मिल जाता है मार्केट में इसके बहुत सारे ब्रांड आते हैं, जैसे Cosvate NM Cream करके आता है, क्लोबिटाल एनएम करके आता है, Zincoderm-GM करके आता है। बहुत सारे क्रीम आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब जानते हैं इसके यूजर्स क्या है, सो किन किन बीमारियों में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी टाइप का Fungal infection हो रखा हो, अगर आपको किसी भी टाइप का बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो रखा हो, आपको डर्माटाइटिस की प्रॉब्लम हो रही हो, आपको क्वांटम डर्माटाइटिस हो रखा हो,
अगर आपको एंजीमा की प्रॉब्लम हो रही हो, रिंग वर्म की प्रॉब्लम हो रही हो, किसी भी टाइप का Fungal infection हो रखा हो, दाग खाज खुजली की प्रॉब्लम हो रही हो, तो उसमें जो बेस्ट काम करता है।
बहुत सारे लोग candid totol cream को आपके फेस के ऊपर एंड आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो कि एक बिल्कुल गलत है। अगर आप इसको पिंपल्स के लिए इस्तेमाल करते हो तो आपकी पिंपल्स की प्रॉब्लम ठीक हो जाती है, लेकिन आपका फेस जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है, आपको रेडनेस देखने की मिलती है एंड आपका स्किन जो है वो बर्न हो सकता है। तो आप candid totol cream को फेस के ऊपर बिल्कुल ना लगाएं। अगर आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम हो रखी हो तो आप डर्मोडियो एक्नी सोप आता है, एक्नी स्टार जेल आता है जो पिंपल्स के लिए है। अगर आप उसको बारे में नहीं जानते हो तो आई बटन में लिंक दिया गया है, वहां जाकर आप देख सकते हैं।
अब जानते हैं इसके क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं।
स्किन में इचिंग हो सकती है, आपको स्किन में रेडनेस आ सकती है। अगर आप इसको फेस के ऊपर लगाते हैं तो आपके फेस के ऊपर अनवांटेड हेयर आ सकते हैं, पिंपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है, स्किन जो है वो पतली हो सकती है, स्किन तो जो है ड्राई स्किन हो सकती है, आपको इन्फ्लामेशन हो सकता है इसको लगाने से। इस क्रीम को अगर आप प्रेग्नेंट वुमेन हो, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स हो तो आप इसको इस्तेमाल ना करें। ये क्रीम जो है ये फेयरनेस के लिए नहीं है, ये सिर्फ आपके fungal infection and bacterial infection के लिए है।
ये वीडियो जो है इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए है। अगर आप कोई भी क्रीम लेते हो तो एक बार डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much for watching.